हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव एड 1947 में विवाजन के बाद से ही कश्मीर हमेशा से विवादों में रहा है अब भी विवादों में है पिछले साल धारा 370 में परिवर्तन किया गया था उसके कुछ प्रावदान हटाए गए थे अब भी विवाद कश्मीर को लेकर लगातार होता रहा है अब कश्मीरियत नाम की एक शौट फिल्म बनी है जिसे दिव्यांश पंडित ने बनाया है और जिसमें जानी मानी अभिनेतरी जरीना वहाब नजर आएंगे एक मा के किरदार में एक ऐसे बेटे के मा के किरदार में जो आतंगवाद में यकीन करता है उसके प्रचार प्रसार में यकीन करता है क्योंकि वहाँ क्या हालात कुछ वैसे हैं दोनों से बात करते हैं, जरीना मैम, बहुत-बहुत स्वागत है, वीपी नियूज में आपका, थैंकियो सब मच, 2010 में फिल्म रिलीज हुई थी, My Name Is Khan, जिसमें आप शारुक खान की माँ बनी थी, और वो फिल्म जो है, इस्लामोफोबिया जो होता है, जो देश भर, दुनिया भर में जो फैल गया था, जो अमेरिका में हमला हुआ था, ट्विन टावर्स पे, उसके बाद जो, मुस्लिम लोगों को लेकर खास दोर से लोगों के जहन में जो बात होती है, उसमें आपने किरदार निभाया था, बहुत अच्छा किरदार था आपका, अब एक बार फिर से आप मा का किरदार निभारी है इस फिल्म में, क्या कुछ खास बताना चाहेंगे इस फिल्म के बारे में, कश्मीरियत के बारे में? कश्मीरियत जब मुझे दिम्याश ने ओफर किया था मैंने का कि शॉट फिल्म है तो करके दिखते हैं लेकिन पहले सुनती हूं कर अच्छा लगा तो जब इन्होंने सुनाया मुझे तो मैं तो मैं तो बहुत बहुत करूंगी कि 100% I will do it so करते हैं मुझे बहुत मज़ाया और काफी चीज़ें समझ में आएं कि कश्मीर में क्या क्या हो रहा था जो we were not aware of it लेकिन जो कुछ भी हो रहा था अच्छा नहीं हो रहा था लेकिन इन्हीं में बहुत तकलीफ हो रही थी जानकर कि यह सब कुछ हुआ है उसमें और दिमाश में जितना अच्छा दिखा रहा है हुनोंने दिखा एक माँ के करदार में आप फिर से नजर आएंगी अपने करदार के बार बहुत कूछ आप खास बता सकती है थोड़ी हमें स्टोरी लाइन पता है इसकी क्या है फिल्म भी आ चुकी है लेकिन आप क्या कुस खास बताना किस चीज ने आपको प्रेडित किया कि आप ये गिर्दाने कौई? इस रोल में बहुत इमोशिंस भी है और बेटे को समझाने की चीजे भी है और जो बेटा कर रहा है वो मा को पसंद भी नहीं है जो कर रहा है बहुत सारी चीज़े हैं जो एक अधन आटिस्ट, एनी आर्टिस्ट वड़ लब तो दो इस कांड़ रूल, आपके सवाल में ही जवाब है यही सारे कारेंट से जिसका एक और यू से एक नरेटिव जो चलता आया है, जो लोग देखते आया है कि हमारी सेना यह कर रही है, वो कर रही है वहाँ, बकवास है, यही से प्रश्मीरी मैसल और मेरे काफी रूट से महां पर आज भी जम्मु में, सब्सक्राइब काश्मीरी से तो हमारा जितना भी था सब उस तरफ सब आफर दे जनोसाइट जो एक निक लिंजिंग हुई थी विभाजन जो हुआ था एक ना बड़ा 1990 मैं उसके बाद मेरे गांफादर्स जो नो ने वी वी तरिक्लेट्लेट्लेट्लेट्लेट्लेट्ले चलता या है और चल रहा है मुझे उसका तूसरा साइट बताना ज़रूरी था इस फिर्म के थरू दाएट कि छोटे मोटी प्रोलम्स होंगे I'm sure but कहां ही होती हर जगा होती है but it is not justified I agree but जिस लेवल का जिस तरह से प्रपगैंड़ा चलाया जाता है कश्मीर को एक हमारी सेना बताएं तो समझाएं तो यह दुनिया जो है जिस तरह से देख रही हमने हमारी फिल्म में एक बच्चे कि थरू पुरा सिंबॉलिकली पुरा एक्स्पें किया है कि किस तरह से एक प्रेन बॉश हो जाते हैं लोग और जो दिखाय जाता है वही देखते है और वही मानते है और यह सालों से चलता हा रहा है so I want to show the other side which is also the truth and उसके बिना दूसका जो नरेटिव चल रहा है इसका कोई माहने नहीं है sadly यह जो truth है जो आपको दिखाया जा राज तक और जो लोग देखते आ रहे है सिर्फ यह लोग मान के चल रहा है अचा यह है दूसरा side कि बिना इसका कोई माहने नहीं है और दूसरा side है वह हमने हमारी short film में बताय है हमारी short film के थू कि it's not so simple आजादी बिना कश्मीरी पंड के बारे को लेकर है हमेशा से अपने आपको अलग मानते रहे हैं पूरे भारत भारत के अगर बात की जाए एक मसला कश्मीरी पंडितों का है जो Exodus हुआ था 1989 में जैसे की दिव्यांश बता रहे हैं उन्होंने करीब से देखा है समझा है आप क्या मानती है कश्मीर का मसला ज जब मैं दिव्यांश के साथ काम करने लगी दिन ना केंट नो अच्छी यह सब कुछ हुआ था अच्छले 89 में जो हुआ था वेगली हमने सुना था लेकिन इतने डीपली बात थी उतनी समझ नहीं थी उस वक्त मुझे लेकिन आज मैं इस बात को मैं पुरी दरे से समझ सकत काफी परेशानियां से गुजरे हैं लोग एंड इस साथ कोई राय है इस बारे में आप दोनों की कि तीन सो अब जो धारा दीन सो सतर पिछली साल लागू किया उसमें जो परिवर्तन किया गया और उसके एक साल हो गए है अभी पांच अगस्त को उसके बार में कोई राय है अब यूनियन स्टेट बना दिया गया है जमो कशमीर को उसके बार में आप दोनों की कोई राय है अब ज्यादा नोलेजिस के बार में अब अग्या जो भी देख रहे हैं अब आप अच्छे से बिना किसी ब्लट शेड के इतना बड़ा काम हुआ है और यहां से च्छे से ब अब अच्छे होंगी वह अलग बात है कि उसको टाइम लगेगा इस नॉट सुसंपल इतनी पुरानी प्रॉब्लम इतनी आसानी से नी जाएगी आप देखिए इतनी इतना बड़ा डिशीजन के बाद को ब्लट शेड नहीं हुआ इपन वेरी नैसली एफ हाववयवर टरॉरिजम स्टिल प्रवेंज इस देर बड़ वियर इन मच बटर हैंड एस फार अच्छे मीर कंसर्ण एड हर्ट क्रीकल 370 का हाथ ना बहुत जरूरी था क्योंकि वह एक थंदा बन चुका था हुएक बिजनस मन चुका था और वह अब सबकी दुकाने ब आप 45 साल हो गए हैं आपको एक्टिंग करते हुए आप बता सकते हैं कि क्या बदलाव आपने इंडस्ट्री में महसूस किया और अपने सफर को आप किस तरह से देखती हैं अउम् मेरा सफर तो काफी अच्छा रहा लेकिन बहुत सारी चेंजिस आगई हैं पता नहीं जब हम काम करते थे उस वक्त की बात ही कुछ और थी एक सामली की तरह हम लोग रहते थे और उस वक्त वैनल्य वैंज भी नहीं थी हम लोग साथ में बैठके खाना खाना और टाइम पर आना, अपने काम को बहुत सीजिस्टी लेना, आजकल हम अपने seniors के इतनी इज़त करते थे, इतनी इज़त, आज वो बात नहीं रहें, I'm extremely sorry to say, newcomers अच्छे हैं, लेकिन बहुत कम लोग हैं जो आजकल, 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 आजकल मैं दर्म जी के साथ भी एक शॉट फिल्म कर रही थी, मैं दर्म जी भी वही कर रहे थे, पहले जैसी बात नहीं है, पहले महुली कुछ अलग होता था काफी प्रोफेशनल जैसा हो गया है, वो जो रिष्टों में गर्माहट होती थी सेट पर, वो शायद मिसिंग है? बिल्कुल मैं सिंगे, सब लोग अपना जैसा शॉट खतम होता है, अपने वैल्टी वैन में चले जाते हैं, उस जमाने में वैल्टी वैन नहीं थी, हम लोग पेड़ों के निचे ही अपनी कुर्सी लगा कर बैढ़ते थे, और अच्छा माहूल था, हम किसी की बुराही नहीं पर अपने में अपना रहते हैं, और अगर किसी के अंदर गिल्ट होगा, उन को इस फिल्म का इस फिल्म का इस फिल्म का इसलिम पसंद नहीं है, आप वस पे बिल्कुल कितिसाइज कर सकते हैं, लेकें न इकान आप अच्छा एं और जिस घिस रस्पांस है, और जो response है, कही न कही जिल्ट है मन में I would like to say I agree with him चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कैमेरमेन रवी पांचाल के साथ रवी जैन, ABP News, Mumbai ABP News, आपको रखे आगे झाल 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 झाल